श्री राधे राधे, भगवान की भक्ति में जो पिछले जन्म से ही कुछ गतिमान रहा है, इह जन्म में भगवान की माया की कारण वो कभी-कभी जाग्रित नहीं रह पाता, सुरुप तवस्था में रहता है, क्योंकि पिछले जन्म की उसको याद नहीं रहती है, याद भले नहों, लेकिन प्रकृति कुछ ऐसी हो जाती कुछ उसी तरफ ब्यक्ति चलता है, और तब कृपा निधान भगवान किसी ने किसी संत को मिला देते हैं, जो उसकी प्रगति में सायक बन जाता है, अब से लगभग पच्पन वर्ष पहले, गोवर्धन की परिक्रमा में गोविन्द कुंड पर एक बहुत ही महान संत रहते थे, जिनका नाम था अद्वाइच दास, ये बंगाल के रहने वाले थे, और भगवान की कृपा से बच्पन में इनको बहिराग्य हो गया था, ये बच्पन में अधिकतर गुम सुम बैठे रहते थे, कुछ चिन्ता में रहते थे, तो एक संत इनके पास आए, मृच्चुन्जे दास जी, और वो बोले कि तुम चिन्ता में क्यों बैठे हो, चिन्ता के विशय की चिन्ता न करके, चिन्ता हरन की चिन्ता करो, असत्य की चिन्ता न करके, सत्य की चिन्ता करो, चिन्ता अपने आप भग जाएगी, भक्तों ये शिक्षा सभी के लिए ब्यक्ति अधिकतर आसत्य की चिन्ता करते रहते हैं और यहां संत का उपदेशे की सत्य की चिन्ता करो तो चिन्ता अपने आप भग जाएगे आसत्य की चिन्ता छूट दैगी जब सत्य की चिन्ता आप करने लग जाएगे ये अद्वाइत दासजी का जन्म सन 1870 में बहुत ही भाक्त परिवार में वुआ था और मेधनी पुर्जिले में इनका जन्म वुआ था किन्टु डेल वर्च की अवस्था मिजब्थे तभी इनके पिता का निजन हो गया कि इनके भाई ने इनका पालन पोश्ण किया था भाई को ये बात अच्छी नहीं लगती थी कि बच्पन में ही इस बच्चे को भजन और वाईरागी में लगा रहे हैं महराज भाई ने सोचा है बड़े भाई ने की इसका विवाह कर दें तो ये विरक्त नहीं होगा तो उनों ने उननीस वर्ष की अवस्था में उनके विवाह की तैयारी कर दी किन्तो भगवान की कृफ़ा से इनको वहिराग्य ऐसा हो चुका था कि ये एक पुष्टक प्राप्त कर लिये थे जिसका नाम था मन शिक्षा ये लाकर के मुर्तुंजे दास्टिन दिया था और बस वो उसको पढ़ते रहते थे उसमें लिखा हुआ था मन तू कैसा मूर्ख है देख सुनकर भी कुछ नहीं समझ रहा है सार असार अपने स्वरूप का विचार किये बिना तू क्या करता रहता है दूसरों के लिए जीवन वर्थ गमा रहा अपने लिए कुछ भी नहीं करता है अपने धन जन को जो तू अपना समझ रहा ये तेरी भूल है कब ये तुछ से छूट जाएं कौन कह सकता है जो सचमुष तेरा अपना है सदा के लिए अपना है जिससे तेरी उत्पत्य और इस्थिती है उसे तू नहीं जान रहा है देख तेरा जीवन पवन के समान अस्थिर है इसे जाते क्या देर लगेगी इसकी क्या कोई रोग ठाम कर सकेगा तू ये पवन की तरह आया है पवन की तरह विलीन हो जाएगा फिर तू किसके लिए गधे की तरफ पिस पिस करके मर रहा है इस प्रकार की बाते हैं उस मन शिक्षा नामक पुस्टक में हैं वो ये बच्पन से ही पढ़ते थे अद्धो इत्दास की और फिर इनका जो वैराग्य था उप्रकर होता जाता था और एक बार इनको ऐसा मोका मिला कि ये महाप्रभुजी की शिक्षा उनकी लीला ये सब प्राप्ट करने के लिए सुवसर प्राप्ट किये क्योंकि मुर्ट्टन जैजास के तरफ ये घर से निकल पड़े थे और श्री धामनबत द्वीप होते हुए ये मैना डाल नाम की जग तो वहां पर इनको रात में महाप्रभुजी ने स्वप्न में दर्षिन दिया और महाप्रभुजी के दर्षिन करते करते इन्होंने देखा कि एक बाबाजी का रूप धारन करके उनके प्रचिशनेह पूर्वक देख रहे हैं और दूसरे दिन आश्रम में ठीक उसी प्रकार से एक संत आये देता कि उन्होंने महाप्रभुजी को रात में स्वप्न में देखा था कि एक संत का रूप उनुने धारन कर लिया उसी प्रकार के एक संत आये और उनका नाम था विश्णु दास्टी महराज वो ब्रंदा बनके थे वो संकीर्तन में आ करके बैठे और उनको जब देखने लगे तो वो देखते देखते बिल्कुल पहिचान लिए कि वही हैं जो रात में महाप्रभु जी ने स्वपन में हमको दर्शन दे करके रूपधारन किया था बस उनके चरण में अद्वाइट दास्टी पढ़ गए और उदन करने लगे हे गुर्देव हा गुर्देव गुर्देव ऐसे कह करके रोने लगे तो यह विश्णु दास्टी महराज थे यह कभी गोवर्धन की तलहटी में भी जाते थे गोविंद कुंड में और कभी व्रिंदावन में रहते थे जगनात जी के आसपास तो इन्होंने पहिचान लिया कि यह बालक जो है यह पूर्व जन्म का संत है और चैतन्य महाप्रभु की कृपा इसके उपर हुई है तो उन्होंने दिख्षा दे और अद्वाइत दासनाम रखा और फिर वो उनको भजन की विध्या साधना सब कुछ सिखलाए और बोले बेटा अब तुम जा करके बहुत वैरागी के साथ भजन करना कुछ भी संसार की चीज में आकर शित्मत होना और महाराज बहुत ही अद्भुत माता को पता चला इनके जाने का माता ने दुरूदन को बोत किया लेकिन उन्होंने बाद में यही कहा कि बेटा तुम चाहे जहां रहो मेरे पास संबाद अठात अपना हाल भेशते रहना महाराजी ने कुछ दिन तक निभाया इस चीज को और अपने हाथ से गोबर्धन की परिक्माय में इनोंने स्रीनाजी के मंदिर के निकट में एक कच्ची कुटिया बनाई कि कच्ची कुटिया मिट्टी की बना करके लकडियाद की बना करके कुछ घास पूस कुछ लकडी कुछ मिट्टी एससे बना करके कच्ची कुटिया में रहते थे एक भी पैसा किसी से लेते नहीं कि कोई देता था तो हाद जोड़ करके मना कर जेते थे इदी कोई राख जाता था तो किसी दूसरे को काते ते इसको उठा ले जाओ वैराग्य में सच्चाई थी और भगवान चैतनी महाप्रभु में बड़ी श्रद्धा थी महाप्रभु जी में इतनी श्रद्धा थी कि उनका स्वप्न में दर्शन इनको प्राप्थ होता रहता था और जो महाप्रभु जी स्वप्न में दर्शन दे करके उनको बताते थे उ ा चुकादक को तो कृपालो प्रभू उस आहंकार को दूर करते हैं इनको भी एक बार वहरागय का आहंकार हुआ तो उसी समय जब आहंकार बहुत जाधा है इनको हुआ कि मेरे ज़्द सब वहरागयओन कोई नहीं तो उन्होंने देखा उसी समय उनके संत उनके सामुक एक संत आये गिर्जाज की गुफाचे और उनके शरीर में एक एक हड़ी किन सकते थे ऐसी शरीर की अवस्था थी गोविंद कुंद में शनान किया और जब वो पूजा करने लगे तो क्यों दो चुलू जल पिया औ और भगवान का नाम पुकार के रोते थे तब इनके समझ में आया कि मेरा वईराग्य का अहंकार मिथ्या है उन संत का दर्शिन करके उनके चड़नों में प्रणाम करके बोले कि मेरा अहंकार दूर करने के लिए प्रभू ने आपको बेजा है और अधिक भजन में लगन हु कि कृष्ण बलराम सखाओं के साथ गोचारन करके वापस लोट के आ रहे हैं उनकी अंतर दिष्टी उनकी रूप माधुरी में उलज कर रह गए वे तब तक एक तक उन्हें निहारते रहे जब तक वे आँखों से ओजल नहीं हो गए लगातार कृष्ण बलराम को ग्वाल स रखाओं के साथ, गईयों के साथ, गाय चरा करके वापस आते हुए देखते रहे और प्रभून के सम्मुख चलते रहे कृष्ण बलराम और साथ में सखा लोग भी बहुत देर तक देखते रहे उसके बाद आँखों से ओजल हुए उन्होंने देखा कि गोविन्द कुन के उस पार व्रिक्ष रूप में एक भक्त जो उन्ही की तरह उनकी और एक टक निहार रहते मुर्चित हो प्रच्वी पर गिर पड़े तो सोचने लगी कि ये व्रिक्ष के रूप में कौन भक्त हैं जैसे मैं कृष्णबल राम को देख रहा था गोचारण के दिरिश्च में ऐस आख खोल करके फिर देखा तो कुंद के उस पार सचमुच एक व्रिक्ष जो अभी तक हारा भरा था भूम पर गिर पड़ा है तब उनके समझ में आया कि जो लीला मैंने देखी वो सच्ची थी और ये व्रिक्ष जो गिरा ये भगवान का भक्ति ही था सास्तांग दंडवत किया है तो उनके समझ में आ गया कि श्रिवंदा भन धाम गोवर्धन वरसाना ये भगवान के धाम के वरिक्ष हैं इनमें भी विशेश चेतना होती है और महरा तमाम प्रकार की लिलाओं का दर्शन को होता रहता था किस प्रकार की लिलाएं किस दिन होती थी उसका वरणन ये कभी कभी सुनाते थे संतों को जब इनको आज्या होती है तब बताते थे और फिर इनको गुरुदेव ने कहा कि तुम भागवत का अध्यान करो और वैश्नों की सेवा करो कि ये भागवत का अध्यान करने लगे और वैश्नों संतों की सेवा में लगे जब भी करते थे ध्यान भी करते थे ध्यान और जब करते रहते थे और वागवत भी पढ़ते थे और वैश्नों संतों की सेवा में लग गए और एक दिन जब ये भगवान के भक्ती में लगे हुए थे तब इनको पता चला है कि इनके गुरुदेव जो उस्त्रमा उनके पास नहीं थे और वे अपने एका कार चित्ते बृत्ती करके भगवान की लीला में प्रवेश कर गए बस ये सुनते ही अद्वाइद दास पचाड़ खार करके गिरे और गुरु वियोग इनसे सहन नहीं हुआ लगता था कि ये भी प्रानत्याग देंगे और उस समय जब ये आतिशय व्याकुल थे तो स्वप्न में उनके गुरु देव ने एक सादू को दर्शन दे करके कहा कि अद्वाइद दास मेरे विरह में बहुत विरह कातर हो रहा है जाकर के उससे कहो कि वो दुख नग माने जिस तुलसी के व्रिक्ष के नीचे में बैट करके भजन किया करता था वहां जाकर के वो पहले की तरह मुझे देख सकेगा और मुझे बात भी कर सकेगा जिस सादू को सवप्न दिया था उनका नाम था हरिदास तो हरिदास ने उसी दिन प्राटर काल राधा कुंड पर जाकर के अद्वाइद दास बाबा को सवपन का सब्रतांत करके सुनाया बाबा ने आकुल भाव से कहा मुझे शीगर वहां ले चलो इजिस सच्मस उनके दर्शन होंगे गुरुदेव के तो प्राण रखूंगा नहीं तो गोविंद कुंद में डूब के मर जाऊंगा और महराज गोविंद कुंद पहुंच करके उन्होंने तुल्शी के उस मंच के नीचे गुरुदेव के साख साथ दर्शन किये जो की शरीर छोड़ चुके थे उनका प्रत्चेक्ष दर्शन गुरुदेव का उन्होंने अद्वईद्दास ने प्राप्त किया और फिर उन्होंने समझाया उनके द्वारा भली प्रकार आश्वस्त होने पर फिर वो धायरे धारन कर पाए और भागोत आत के अधियन में लिला चिंतन में वैश्नों सेवा में तब लगे क्योंकि वो बहुत ज्यादा निराश हो गये थे गुरु का वियोग उन्हों से सहन ही नहीं हो रहा था अब जब हरिदास जी को जो स्वपन दिया था विश्नों दास जो उनके गुरुदेव ने तुलसी ब्रिक्षी के पास मेरा दर्शन होगा तो प्रक्षक्ष दर्शन मि समझाया भी तब ये धीरा रख पाए नहीं तो शरीर छोड़ने को दोईदास भी त्यार हो गये थे बाबा दोईदास जी संकीर्टन पर बहुत जोड देते थे वो कहते थे कि मैंने गुरुदेव की कृपा से संतों के द्वारा अनुवप्राप्त किया और खुद मुझे भी अनुवव हुआ है कि संकीर्टन और आश्ट्याम लीला चिंतन बहुत लाब देता है वे नाम जब पर बहुत बल देते थे और कहते थे नाम कल्पतर हुआ है नाम की कृपा से साधक के हिर्दय में लीला की स्फूर्थी अपने आप होने लग जाती है वो कहते थे कि ना नाम जब करने से महाप्रभु चैतन ने बहुत प्रसंद होते हैं और लीला चिंतन में राधारानी की कृपा से वृद्धी होती जाती है बहुत भाव से स्ने से नाम जब करना चाहिए लापरवाही से नहीं करना चाहिए नहीं को लाब नहीं हो पाता पूरा और वो हमेशा भक्तों को सत्मतों को बताते थे कि कीरतन करते समें साधक का मनुभाव होना चाहिए, कि श्री नित्यानन्द प्रभू, चैतन्य महाप्रभू और उनके गुरुदेव साथ में कीरतन कर रहे हैं और वो साधक उनका साथ दे रहा है। इस प्रकार भाव रख करके इस प्रकार से ध्यान करते हुए खिर्टन करना चाहिए। किरतन के साथ साथ ही जो ध्यान स्जवर्द कर रहें कि छाए पर नितियानन्द्र प्रभू और उनKछुद के गुरदेव किरतन कर रहे हैं और जो भी साथ दे रहे हैं तो ऐसा ध्यान करनेशी श्रीग प्रेम की प्राप्ति होती है और साधक को यह जानना चाहिए कि वो यह जी मधुरभाव का उपासक है तो श्रीवंधा बंधाम की जो रस परमपरा है उसके नुचार को सहचली भाव की साधना करने चाहिए वो राधा रानी को अर्थात प्रिया जी को प्रिया प्रियतम को एक दूसरे को सुख देने के लिए चिंतन करने सेवा करने चाहिए स्वयम सुख प्राप्ट करने के विलाशा का त्याग करना चाहिए सहचरी भाव में रहना चाहिए और राधा जी की कृपा प्राप्ट करने के लिए उनके परायन होकर सेवा करते रहना चाहिए संसार के सभी कार्य करते समय उसका मनोभाव होना चाहिए कि मैं राधारानी का कारे कर रही हूं गोपी भाव से सोचता है तो मैं राधारानी का कारे कर रही हूं ऐसा अद्वई दासी महराज के कहना था उकातेटी इस प्रकास से साथ मैं करने से बहुत जल्दी सफलता मिलती है और महाप्रभु चैतनी जी की पूर्ण कृपा हो जाती तब उसको भगवान की भक्ती का पुरालाप प्राप्त होता है। और मधूर लीला के विशाय में सहचेरी भाव को बहुत मुख्टा देते थे। उकाते थे अपने स्वार्थ के अपने सुख के स्वार्थ में नहीं रहना चाहिए। राधारानी को सुख मिले, कनहिया को सुख मिले, युसी में अपने को सुख मानना चाहिए, और बहुत परिश्चम से कीर्टन करना चाहिए, पूरी शक्ती के साथ कीर्टन करना चाहिए, कीर्टन और जब कोई मुख्यता देनी चाहिए, गुरु मंत्र की, जो दीक्षा मंत्र की साधना है, उस साधना में और नाम कीर्टन में बहुत भाव से लगने से धीरे धीरे सब प्राप्ती हो जाती, सभी उप्लब्दी हो जाती है, ये उपदेश के वर नहीं था बाबा का, ये करके वह दिखाते थे, नाम कीर्टन करते थे, जब करते थे, ध्यान करते थे, और गोपी भाव की साधना साचरी भाव की करते थे, गोपी भाव और साचरी भाव का अंतर ये समझाते थे, कि साचरी भाव में प्रिया प्रियतम के सुख का ही महत्व होता है, और उसी सु अंदाबन धाम में और मुक्ष रूप से गोवर्धन में की थी। सन 1962 तक वो भक्तों के बीच में बड़े आनंद के साथ भाजन में कीरितन में जीवन बेतीत किये थी। इसके बाद उन्होंने फिर भक्तों को बड़े प्रेम से बुला करके महां संकीरतन महायग्य का प्रारंब करवाया। और बोले कि गुरुदेव की आज्या मुझे हो चुकी है और भगवत धाम जाने का मेरा समय आ गया है। अब आप लोग नाम महायग्य को प्रारंब कर दो। वो हारि नाम सुन सुन करके कभी-कभी मुर्षित हो जाते थे। कभी-कभी वो फिर जागरत होते थे। और फिर भक्तों को रहते हैं। देखो मेरी नाडी अभी है क्या। तो लोगों ने कहा हूँ बाबा आप तो हम लोगों से जादा जांते हो। तो उन्होंने कहा देखो वैद्जी राज एक वैद्जी ने देखा गुनारी थी यह नहीं और बाबा बैठे हुए थे बुले अब सुम्झ मेरा आगे आप लोग नाम महराज के इसी प्रकार से प्रेम से कीर्टन करते रहो और अब मेरे जाने का सुम्झ आ चुका है तो कीर्टन के बीच में ही कीर्टन सुनते सुनते और उसी में एकदम तरंगाए मान होते हुए भाव विभोर होते हुए अद्वईद्दास बाबा ने श्री गोबर्धन जी की तलहती में गोविंद कुन्ड के किनारे देख कात्या किया था बहुत इनको अनुभव हुए थे भागवान की बहुत तिलाओं का दर्शन किया था ऐसे महान पुरुष के चरण में बार बार पुनाओ श्री राद है देख स्री राद है